Hi student, welcome in the second part of Work Power Energy lecture. You can download the lecture notes of this lecture from exxamm.com/134135 and I Keshav Kumar most welcomes in this second lecture. So इससे पहले के लेक्चर में हमने डिफरेंट टाइप्स ऑफ फोर्स पढ़े थे और मैंने आपको इसकी यूनिट्स और टाइप्स डिस्कस की थे हमने डिटेल में। अब इस लेक्चर में हम बाकी जो Work Power एनर्जी का जो पोर्शन है वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो जहां तक NDA की बात है, NDA में Work Power एनर्जी इससे एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा। फोर्स से रह जाए एक बार को, लेकिन Work Power एनर्जी से क्वेश्चन आते ही आते हैं। सिंपल Work कैलकुलेट करवाएगा। एनर्जी में आपकी काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी होगी half mv square mgh, या पावर में आपकी सिंपल पावर कैलकुलेट करवाएगा। तो Work से या एनर्जी से आप मान के चलिए क्वेश्चन आएगा ही आएगा, क्वेश्चन बचने वाला इन दो पोर्शन से नहीं है। तो NDA के प्रोस्पेक्टिव से भी देखा जाए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो मैं चाहूंगा थोड़ा सा ध्यान से पढ़ें और इससे पहले आपने वो वाला हमारा लेक्चर देख रखा हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लेते हैं Work. Work होता क्या है? Work is said to be done when force applied on a body displace a body through a certain distance in the direction of force. Work वो चीज है, अगर हम किसी बॉडी पर कोई फोर्स अप्लाई करें और ये इस फोर्स के कारण ये जो बॉडी है वो कुछ डिस्टेंस कवर करे एस, तो ये जो डिस्टेंस होगी इस डिस्टेंस और इस फोर्स के मल्टीप्लिकेशन को हम बोलेंगे Work. और हम क्या बोलेंगे कि इस पर हमने कितना Work कर दिया, यहाँ से यहाँ से ले जाने में कितना काम कर दिया। तो जो Work आती है आपकी क्वांटिटी वो एक स्केलर क्वांटिटी होती है और F into delta S, या मैं इसे सही बोलूं तो F dot S, ये बेटा Work एक स्केलर क्वांटिटी है और F और S का डॉट प्रोडक्ट होता है। अब F और S का डॉट प्रोडक्ट होता है तो इसमें एंगल आपका आ जाएगा, अगर क्या हो जाएगा एंगल आपका F S and cos theta. तो ये बेटा आप जब भी थीटा आए तो ये डॉट प्रोडक्ट्स में यही होता है कि थीटा आपको थोड़ा सा देख के चलना पड़ता है। अब S क्या है बेटा, S यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट है, F force है। अब अभी तो क्या हो रहा था कि यहाँ पर इस केस में मेरा F इधर लगा और S vector भी क्योंकि इधर ही है, डिस्प्लेसमेंट इधर ही है, तो डेल्टा S ये और F ये, तो इन दोनों के बीच थीटा क्या हो गया जीरो। और अगर थीटा जीरो हो गया तो मैं इसे डायरेक्ट लिख सकता हूँ F into S। तो जब भी थीटा जीरो हो तब आप डायरेक्ट इसको लिख सकते हैं फोर्स इंटू डिस्टेंस। फिर ये अब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का केस भी बेटा आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा, क्योंकि अगर इस साइड चल रहा है, ये सिंपल इस तरफ चल रहा है, तब तो ये डिस्टेंस बोले या डिस्प्लेसमेंट बोले सेम चीज है। लेकिन अगर यही राउंड सर्किल पर घूमता तब वहां पर हमें डिस्प्लेसमेंट लेना पड़ता और वहां पर राउंड सर्किल में जो वर्क डन हो जाता वो आपका जीरो हो जाता। क्यों? क्योंकि अगर ये सपोज राउंड सर्किल पर घूम रहा है तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है या एस वेक्टर पूरा क्या होता है बेटा, जब पूरा एस के ऊपर जब भी हम वेक्टर लगा देते हैं तो हम बोलते हैं वो डिस्प्लेसमेंट है, क्योंकि उसके साथ डायरेक्शन आ गई। और जब भी सिंगल एस होता है तो हम बोलते हैं उसे डिस्टेंस है। तो यहाँ पर हमने ये एज्यूम किया है कि ये वेक्टर है, डिस्प्लेसमेंट है, और कॉस थीटा क्योंकि थीटा जीरो है तो ये लीनियर मोशन है, तो डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस एक ही है। तो इसीलिए जो फॉर्मूला दिया है हमने वो थीटा के रिस्पेक्ट में work done equals to force into distance दिया है। हालांकि जो फॉर्मूला ओरिजिनल होता है, जैसे हम बाद में पढ़ेंगे, एफ डॉट एस होता है फोर्स इंटू आपका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। तो वो मैं बता रहा था कि अगर डिस्प्लेसमेंट हमेशा राउंड के लिए जीरो जीरो होता है तो कोई फोर्स है जो किसी ऑब्जेक्ट को राउंड किसी सर्कुलर मोशन पर ऑब्जेक्ट मोशन करवा रहा है, तो उस फोर्स द्वारा वर्क डन कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि एस वेक्टर आपका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया। डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या है, S2 minus S1 into direction of S। ये हमने डिस्प्लेसमेंट वाले में पढ़ा था। तो इसके लिए इनिशियल और फाइनल पोजीशन एक ही आ जाएंगी, तो वो आपका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाता है। तो जहां भी जब भी सर्कुलर मोशन हो और वहां जहां पर भी आपको पूछा जाए कि सर्कुलर मोशन, वहां पर वर्क डन कितना होगा, वो आपका जीरो वर्क डन होगा। तो मैं बता रहा था थीटा की बात कर रहा था, इसकी जीरो वर्क डन और कहाँ होगा वो हम बाद में बात करेंगे। थीटा में क्या था, अभी तो मैंने इस तरफ लगाया तो ये जीरो हो गया। अब अगर मैं इसी बॉडी पर इस तरफ फोर्स लगाऊं और डिस्प्लेसमेंट इस तरफ हो, तब उस केस के लिए ये वाला फॉर्मूला आपका काम आएगा, एफ एस कॉस थीटा। तो अब ये अगर मेरा डिस्प्लेसमेंट इधर हो रहा है, अब थीटा आप थोड़ा सा ध्यान से लीजिए, जैसे थीटा हम जैसे F1 और F2 क्या करते थे, तो दोनों वेक्टर्स की टेल मिलनी चाहिए, वहीं पर आपका जो है वो थीटा होगा। तो यहाँ पर दोनों की टेल है, तो यहाँ पर इसका हेड है आप देखिए, और यहाँ पर इसकी टेल है। तो मैं क्या करूंगा, इस F को यहाँ नीचे बढ़ा दूंगा और ये वाला जो चीज होगी ये आपकी थीटा निकल के आएगी। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। या कई बार ऐसे हो सकता है कि S आपका यहाँ है और ये आपका थीटा है, या मैं बोलूँ कि ये नीचे से फोर्स लगाया जा रहा है तो ये थीटा हो जाएगा। ये दोनों की टेल टेल मिलनी चाहिए, तब उस केस में जो थीटा होता है वो आपका सही थीटा आता है। तो ये कुछ बेसिक बातें मैंने बताई आपको। फिर इसको नापते हैं जूल में, फोर्स को न्यूटन, इसको अगर आप मीटर में मापे तो न्यूटन इंटू मीटर को हम एक जूल बोल देते हैं। तो 1 जूल अगर हम इसकी डेफिनेशन निकालना चाहें तो क्या लिखेंगे कि अगर 1 न्यूटन फोर्स मैंने अप्लाई करके 1 मीटर तक किसी ऑब्जेक्ट को मूव करा दिया तो मैंने 1 जूल Work कर लिया। तो 1 न्यूटन आपने किया और 1 मीटर आपने किया, 1 न्यूटन इंटू 1 मीटर आपको 1 जूल के इक्वल आ गया। तो same work is scalar quantity, अगर आप इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट से जो भी क्वांटिटी आएगी वो आपकी स्केलर ही होगी। अब if a force F is applied on the theta angle, जैसे मैं बता रहा था कि थीटा एंगल बता रहा तो वहां पर क्या होगा, हॉरिजॉन्टल, फिर positive negative and zero work, फिर ये सारी चीजें हैं। अब मैं बताऊंगा आपको पॉजिटिव निगेटिव और जीरो Work. अब जब जैसे मैंने बताया कि W equals to F dot S, मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि आप वेक्टर वाली ही चीजें यूज करिए क्योंकि वेक्टर वाले में ज्यादा इजी रहता है। सपोज that आप F आपको क्या दिया कि 2 i cap 3 j cap plus k cap, मतलब 2 न्यूटन का आई में लग रहा है, 3 न्यूटन का जे में लग रहा है और के में लग रहा है, और एस वेक्टर आपको दिया है आई प्लस जे। और कोई आपसे पूछे कि W कितना होगा तो आप सिंपल इनका डॉट प्रोडक्ट निकाल देंगे, F dot S। Dot product में सेम सेम को मल्टीप्लाई किया जाता है, 2 2 3 इंटू जे 3 और के का यहाँ तो 1 है, यहाँ 0 है, तो यहाँ 0, तो ये आपका आएगा 5 जूल। तो इस तरह से डॉट प्रोडक्ट का एक ये मतलब है कि जब भी आपको इस तरह से पूछा जाए वेक्टर में देखे तब आप उनका वेक्टर का एडिशन इस तरह से कर दीजिए। अब पॉजिटिव और निगेटिव Work डन के लिए क्या करेंगे, जैसे एफ एस कॉस थीटा, अब जहां जहां पर कॉस थीटा पॉजिटिव होगा वहां वहां पर आपका Work डन पॉजिटिव हो जाएगा, जहां कॉस थीटा निगेटिव हो जाएगा वहां Work डन निगेटिव हो जाएगा। अब हम जीरो से स्टार्ट करें कि यहाँ एफ है, यहाँ एस है और यहाँ एफ है, मेरा जीरो पे ये है। अगर हम 90 तक जाएं, मैंने ऊपर एफ लगाया, इधर एस हो रही है। अच्छा, आप ये कंफ्यूज ना हो कि फोर्स मैं ऊपर लगा रहा हूँ, ये एस डिस्प्लेसमेंट इधर होगा। कई सारी चीजों में ऐसा होगा जब आप फोर्स इधर लगता होगा लेकिन डिस्प्लेसमेंट इधर होगा। जैसे इस केस में तब क्या होगा, तब इस केस में सर्कुलर मोशन आपकी हो जाती है। जैसे आपका मैग्नेटिक फील्ड में इलेक्ट्रॉन्स की मोशन होती है तो वो इसी तरह से होती है उसका, तो वो आप कंफ्यूज ना हो। सिर्फ अभी हम एनालिसिस के लिए देख रहे हैं कि अगर सपोज that ये 90 पर हो जाए, 90 पर जब भी हो जाएंगे ये तो कॉस 90 90 और F into S into 0 आपका 0। तो जब भी ये F और S perpendicular हो जाए तो जो आपका Work डन होता है वो आपका 0 होता है और उनके बीच का जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है। तो ये बोले या दूसरे लफ्जों में बोले कि जब भी ये बेटा परपेंडिकुलर होंगे तो जो मोशन होगी वो यहाँ पर इस तरह से बीच में होगी, वो सर्कुलर मोशन में वी की डायरेक्शन ये होगी, तो जो पाथ होगा उसका वो सर्कुलर पाथ होगा। अब बी की डायरेक्शन इस तरह से सब में हो जाएगी तो सर्कुलर पाथ होगा, तो हम बोले कि उसकी उसमें जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो आपका जीरो होगा, तो भी Work डन जीरो होगा। जैसे अगर अर्थ के अराउंड अगर हम कोई प्लानिट फोर्स करके मूव छोड़ते हैं और फिर हम उस पर कोई फोर्स अप्लाई करते हैं और फिर हम पूछते हैं कि अर्थ के अराउंड वो मूव कर रहा है और उसका Work डन बताइए, तो Work डन बेटा क्या होगा उसमें जीरो, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट आपका जीरो। तो जहां भी फोर्स और डिस्प्लेसमेंट परपेंडिकुलर हो आप याद रखिए, या आपकी सर्कुलर मोशन, सर्कुलर पाथ पे मोशन होती हो, वहां आपका जो Work डन होता है वो जीरो होता है। NDA में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कहाँ पर Work डन जीरो होगा। तो कभी भी इलेक्ट्रॉन अगर इसके चारों ओर घूमे आपके न्यूक्लियस के या ग्रेविटेशन फोर्स में, वहां पर Work डन आपका जीरो होता है। अब पॉजिटिव Work डन क्या है? पॉजिटिव आपका जो 0 से 90 तक अगर कोई भी एंगल होगा तो कॉस थीटा पॉजिटिव है, तो उसे हम बोल देंगे पॉजिटिव Work डन। फिर इसे हम एक्यूट एंगल भी कहते हैं 0 से 90 तक को। फिर अगर 90 से ज्यादा हो गया, जैसे आप कॉस थीटा देखें, ये इस तरह से ग्राफ आता है कॉस थीटा का, तो ये 0 होता है, ये पाई बाई 2 होता है, ये पाई होता है। अब अगर 90 से 180 के बीच में कोई एंगल है तो ये कॉस थीटा आपका Work डन होगा निगेटिव होगा। Work डन निगेटिव का मतलब कुछ नहीं है, Work डन निगेटिव का मतलब यही है कि जिस डायरेक्शन में आपने एफ लिया है फोर्स, या तो उस तरफ फोर्स अप्लाई नहीं हो रहा है, या जिस डायरेक्शन में आपने डिस्प्लेसमेंट लिया है उस तरफ डिस्प्लेसमेंट अप्लाई नहीं हुआ, डिस्प्लेसमेंट दूसरी डायरेक्शन में है। तो सिर्फ वो इनकी डायरेक्शन बताता है कि निगेटिव फोर्स का मतलब और कुछ नहीं हो रहा है, मतलब जिस तरफ आप जा रहे हो उस तरफ Work नहीं हो रहा, बल्कि अपोजिट साइड में Work हो रहा है। तो जो डिस्प्लेसमेंट, मेनली डिस्प्लेसमेंट का रोल होता है, क्योंकि फोर्स तो आपको फिक्स दिया होता है, तो डिस्प्लेसमेंट बस अगर नेगेटिव आया तो इसका मतलब डिस्प्लेसमेंट आपने डायरेक्शन डिस्प्लेसमेंट की उल्टी ली है और कोई मतलब नहीं है। तो जब भी आपका जो एंगल होगा वो पाई बाई 2 से पाई में होगा तो नेगेटिव Work डन, और 0 से पाई बाई 2 में होगा तो कॉस थीटा पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव। बस मेन चीज आपको यही ध्यान देनी है कि ये आपका जब भी 90 होते हैं तो ये Work डन आपका जीरो। फिर नेक्स्ट है the work done in lifting a body vertically upward by a height h is mgh। Work done किसी बॉडी को h height तक उठाने में जो Work डन होगा वो mgh होगा। अब Work डन बेटा होता क्या है, अगर कोई बॉडी है ये, इसका मास m है, अब Work डन होता क्या है, F vector into S vector. अब मैं इसे ऊपर उठा रहा हूं, इसका मतलब मेरी जो डेल्टा एस की डायरेक्शन है वो ऊपर हो गई, ठीक है। फिर अब मैं क्या कह रहा हूं कि जो mg हो रहा है वो बेटा मेरा फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स इस पर लगता होगा, तो ग्रेविटेशनल फोर्स ये आपका नीचे लग रहा है mg।
तो अगर मैं mg द्वारा किया गया Work निकालूं, ये जो फोर्स आपका mg लग रहा है इसके द्वारा Work डन निकालूं, तो फोर्स आपका mg अब उल्टी डायरेक्शन में लग रहा है, तो या हम cos 180 ले लें, cos 180 या आपका माइनस cos 0, बात एक ही है, और h आपकी हाइट होगी तो माइनस mgh। अब ये माइनस आ गया, इस माइनस का मतलब यही है कि ये वाली जो पोटेंशियल एनर्जी है ये आपकी स्टोर हो जाएगी। जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे, जैसे जैसे आप h height पे जाएंगे, तो ये आपकी पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में ये वाली एनर्जी आपको स्टोर हो जाएगी। और ये वाला जो फिर वापस अगर आपने फ्री मोशन में है तो ये वापस आ जाएगा, और इसी पोटेंशियल एनर्जी के कारण ये आपका एनर्जी लेकर काइनेटिक एनर्जी से आएगा, mv² से आएगा। तो ये आपकी अगर कभी भी Work डन पूछे, जब भी हम वर्टिकल अपवर्ड फेंकते हैं तो आपका उसका जो मैग्नीट्यूड होता है वो mgh ही होता है। तो यहाँ माइनस mgh से क्या मतलब कि ये जो एनर्जी होगी वो आपकी ऊपर जाके पूरी स्टोर हो जाएगी mgh की फॉर्म में, और फिर ये mgh की फॉर्म में वापस फ्री फॉल करेगा। Now next है CGS unit, हम कुछ डिस्कस कर लेते हैं। The work in CGS unit. अब Work CGS unit में क्या होता है, F into S। F को हम बोलते हैं डाइन एंड S को हम बोलते हैं सेंटीमीटर में, इसको बोलते हैं एक ERG। तो <coughs> इसे हम और कन्वर्ट कर लेते हैं, इसको हमने एक ERG बोल दिया। अब हम अगर SI unit से चलें तो इसको हम लेते हैं फोर्स को 1 न्यूटन और इसको एक लेते हैं 1 मीटर। तो 1 न्यूटन में आपकी होगी 10 की पावर 5 डाइन और 1 मीटर में होगी 10 की पावर 2 सेंटीमीटर। तो ये आपका आ गया 10 की पावर 4 ERG, ये डाइन सेंटीमीटर। तो एक जूल इक्वल्स टू आपका होता है 10 की पावर 7 ERG। तो आप याद रखें, हो सके अगर याद नहीं हो तो आप वहां पर भी कैलकुलेट करके इसे खुद ही देख सकते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे, एनर्जी। एनर्जी और Work डन वैसे तो बहुत हद तक सेम ही होते हैं, या मैं बोलूँ उनकी डायमेंशन सेम होती है। तो एनर्जी होती क्या है? एनर्जी कुछ नहीं होती, बस Work करने की कैपेसिटी होती है कि कोई भी व्यक्ति कितना Work कर सकता है या कोई भी ऑब्जेक्ट कितना Work कर सकता है। जैसे हम नॉर्मल भी देखते हैं कि एक मजदूर 2 दिन में काम करता है या 2 मजदूर 3 दिन में काम करते हैं, तो वो जो कितना काम कर सकता है वो उसकी कैपेसिटी होती है। अब कैपेसिटी भी Work में ही हम देंगे उसकी कि कितना काम किया। 4, जैसे अगर कोई यूनिट होगी कि 4 जूल काम किया, 5 जूल काम किया, तो बेसिकली डायमेंशंस के बेसिस पर एनर्जी भी is same as the work. तो energy is defined as the capacity और the ability to body to do work, and energy is scalar quantity as work is, and its unit and dimensions are same as the work. तो एनर्जी बेसिकली दो फॉर्म में ली जाती है, एक तो आपको kinetic energy, the energy which is responsible for motion, दूसरा पोटेंशियल एनर्जी। जो आपकी मोशन के कारण जो एनर्जी होगी वो आपकी kinetic energy half m v square हम बोलेंगे। जो आपकी पोटेंशियल एनर्जी होगी वो किसी हाइट के कारण या स्टोर्ड हाइट के कारण स्टोर रहेगी, उसे हम पोटेंशियल एनर्जी बोलेंगे। तो मेनली दो टाइप की एनर्जी हम डिस्कस करेंगे। कुछ अदर चेंजेस हैं यूनिट में, ERG equal to 10⁷ joule अभी करके दिखाया, 1 कैलोरी इक्वल टू 4.27 जूल, 1 kilo calorie वही आप किलो में से मल्टीपल करें किलो वाट आवर्स को, तो आप ये निकाल लेंगे। इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये होती है। तो ये इसकी कुछ डिफ्रेंशिएशन है। अब डायरेक्टली हम बात करते हैं काइनेटिक एनर्जी। क्वेश्चन आता है काइनेटिक एनर्जी से। Kinetic energy, this is the energy of motion. जब आपकी जो बॉडी होगी वो मोशन में होगी। Any moving body possesses this kinds of energy, running water, falling fruits, या कहीं भी मोशन होगी तो वहां पर जो आपकी काइनेसिटी होगी वो आपकी काइनेटिक एनर्जी ही होगी। तो kinetic energy is a capacity of body to work with virtue of motion. कहाँ तक मोशन कर सकती है उसकी जो कैपेसिटी होगी उस चीज को हम बोलेंगे काइनेटिक एनर्जी। तो actual amount of such energy depends on the mass of moving energy. Basically ये जो डिपेंड करती है ये मास पर डिपेंड करती है, और इसकी जो वैल्यू होती है वो हाफ mv square होती है। इसका कोई डेरिवेशन तो बेसिकली नहीं है, बोल देते हैं कि K is proportional to m, जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो मास के प्रोपोर्शनल होगी। फिर बोलते हैं कि प्रोपोर्शनल टू we square होगी, फिर हम बोल देते हैं कि mv square होगी, फिर प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, और उस प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को हाफ बोल देते हैं, और ये आ जाती है हाफ mv square. तो ज़्यादा डेरिवेशन में हमें पढ़ना भी नहीं, आपको ये ध्यान रखना है कि बस K is equals to m v square. अब इस पर NDA में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए। एक क्वेश्चन उसने पूछा गया कि अगर मैं उसकी वेलोसिटी को दोगुना कर दूं तो आपकी काइनेटिक एनर्जी में क्या चेंज होगा। अगर मैं दोगुना कर दूं तो इसे के इनिशियल मान लूं, इसे के फाइनल मान लूं, तो m 2 m v square, मतलब ये आपका आ गया 4 mv square, मतलब जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो आपकी 4 गुना बढ़ जाएगी। या कभी बोल दे कि मास आधा कर दूं, या कभी बोल दे कि 4 गुनी कर दी, परसेंटेज चेंज इन एनर्जी बनाइए। तो इस तरह की चीजें बहुत ज्यादा आई हैं NDA में। काइनेटिक एनर्जी पर क्वेश्चन काफी मिलेंगे और सिर्फ आपको mv square करके ही वो सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो और काइनेटिक एनर्जी के साथ मोमेंटम का जो रिलेशन है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मोमेंटम आपका क्या होता है, अगर मैं इसे इरेज कर देता हूं, मोमेंटम भी बहुत बार पूछा गया है। P equals to आपका होता है mv, तो kinetic energy half m v square. मैं क्या करता हूँ कि m square कर लेता हूँ, नीचे m कर लेता हूँ, तो हाफ पी अपॉन m। एक तो ये k का फॉर्मूला हो गया पी स्क्वायर, एक फॉर्मूला p का क्या हो गया 2km। ये भी बेटा बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, most important formula at the point of NDA। K equals to P square upon 2m या P equals to 2km। बहुत बार पूछता है कि मोमेंटम दोगुना कर दिया तो सेम उसी तरीके से करेंगे, या काइनेटिक एनर्जी में चेंज क्या होगा, या मोमेंट काइनेटिक एनर्जी में 10% चेंज कर रहा हूँ तो मोमेंटम में कितना चेंज होगा, ये NDA क्वेश्चन है। अब ये आप देखेंगे तो परसेंटेज चेंज बाई चेंज ऐसे करके हम लिखते हैं इंटू 100। अब ये अंडर रूट आ गया जाएगा और into percentage P by P। तो अगर इसमें 10% चेंज है तो 1/2 इंटू 10%, तो ये आपका आ गया मोमेंटम में जो चेंज आ गया वो आपका 5% आ गया। तो इस तरह से इस पर बहुत सारे क्वेश्चन बने हुए हैं मोमेंटम और एनर्जी पर। तो बेसिकली आपको जब भी बनाना हो तो आप सिंपल MB करके कर सकते हैं और ये दोनों फॉर्मूले आप याद रख सकते हैं। फिर मोमेंटम दोगुना कर दिया, तीन गुना कर दिया, इस तरह की क्वेश्चन भी उसमें पूछे गए। कई बार मोमेंटम कंजर्व है, अब मोमेंटम कंजर्व तो m1 v1 conserve है आपका। अब फिर वहां पर पूछा कि काइनेटिक एनर्जी किसकी ज्यादा होगी, अगर मोमेंटम कंजर्व्ड है या कांस्टेंट है तो K is anti proportional to m या K is inversely proportional to m। तो उस केस में जिसका भी जितना ज्यादा मास होगा उसकी काइनेटिक एनर्जी उतनी ही कम होगी। नॉर्मल हमारा क्या होता है, K is proportional to m, m v square, मतलब जिसका ज्यादा मास होगा उसकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी। लेकिन अगर मोमेंटम कंजर्व्ड है तो आपका जो K is proportional होगा एंटी प्रोपोर्शनल, मतलब जितना जितना कम मास होगा उसकी ही एनर्जी ज्यादा होगी। तो ये भी आपका NDA क्वेश्चन है। जब हम डिस्कस करेंगे प्रीवियसली क्वेश्चन तब मैं आपको बताऊंगा कि वहां पर मोमेंटम एक क्वेश्चन में कंजर्व दे रखा है और उस क्वेश्चन में ये आपको रिलेशन पूछा गया है। या इस तरह की चीजें ही पूछी जा सकती हैं कि मोमेंटम कहाँ पर ज्यादा है, कि अगर आपको काइनेटिक एनर्जी कंजर्व दे दी या मास आपको इक्वल बता दिया, तो ये सारे रिलेशन पे आपको क्वेश्चन अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं। तो ये तो रही मोमेंटम की बातें with respect of kinetic energy. तो अगर आप पूरा सिस्टम दिया है तो हर सिस्टम के लिए हम काइनेटिक एनर्जी ऐड कर लेते हैं, half m v square half m v square. फिर kinetic energy depends upon the frame of reference. Kinetic energy of the passenger running is Running train is zero and the frame of reference but it is finite frame of reference of earth. तो जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस का मतलब क्या है कि जो v है, जो आपकी वेलोसिटी, वो आपकी फ्रेम ऑफ रेफरेंस पर डिपेंड करती है। अगर कोई पर्सन है वो आपका एक ट्रेन में जा रहा है, ये सपोज एक ट्रेन है और दूसरा पर्सन भी वहीं खड़ा है, तो अब इस पर्सन को, ये पर्सन इस पर्सन को देखता है तो इसकी काइनेटिक एनर्जी वो जीरो बताएगा। क्यों? क्योंकि ट्रेन चल रही है और अभी भी वो ये ट्रेन में रुका हुआ है, तो ट्रेन में रुका हुआ है तो इसके रिलेटिव वेलोसिटी तो इसकी जीरो ही होगी, मतलब जितनी स्पीड से ट्रेन चल रही है उतनी ही स्पीड से ये भी चल रहा है। या हम बोले कि रिलेटिव वेलोसिटी जीरो हो गई तो इसकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी हाफ एम जीरो का स्क्वायर, तो ये जीरो। ये बोलेगा कि कोई काइनेटिक एनर्जी इसमें नहीं है या कोई मोशन ये नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि मोशन नहीं कर रहा है। लेकिन अगर कोई बाहर रेस्ट में खड़ा हुआ है, अब उसके लिए ये देखेगा, तो रेस्ट वाले व्यक्ति के लिए तो इसमें स्पीड है इस पूरे ऑब्जेक्ट में, तो उस व्यक्ति के लिए जितने भी इसकी स्पीड होगी और जितना भी उसका मास होगा उसका मल्टीपल आपका स्क्वायर, ये आपकी उसकी एनर्जी होगी। तो ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस का मतलब है। ज़्यादा कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछे नहीं गए कभी फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे। अगर जब भी पूछा जाए तो आप रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट यूज करके वहाँ ये चीज़ भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका है पोटेंशियल एनर्जी। अब पोटेंशियल एनर्जी होता क्या है? जैसे काइनेटिक एनर्जी हमने डिस्कस करी, kinetic energy is object have kinetic energy because of its motion और velocity. Now this same as the velocity, potential energy occurs. This is the energy possessed by body by the virtue of the position और शेप। किसी बॉडी की पोजीशन क्या है, एक्स वेक्टर उसमें क्या है या उसका शेप क्या है, उसके कारण जो एनर्जी होती है वो आपकी उसकी पोटेंशियल एनर्जी होती है। Body is relevant from the ground level compress image. जैसे कोई बॉडी ग्राउंड पर कहाँ पर है, क्या पोजीशन है उसकी, एच हाइट पर है, H1 height पर है, H2 height पर है, तो ये पोजीशन के कारण जो भी एनर्जी आएगी हम mgh, उसको हम हमेशा पोटेंशियल एनर्जी बोलेंगे। या कोई स्प्रिंग कितनी दबी हुई है, x1 दबी हुई है या x2 दबी हुई है या x3 दबी हुई है, तो इस तरह के कारण जो भी एनर्जी आएंगी हम उसको पोटेंशियल एनर्जी बोलेंगे। तो if body m if mass of m kilogram at a height of meter h ground of the ground, then the potential energy is mgh। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर if a body of mass m kilogram is at a point of h meter of ground, अगर m ये m मास का कोई ऑब्जेक्ट है, ये h height पर है, तब इस h height के कारण जो इसमें पोटेंशियल एनर्जी होगी आपकी, ये आपकी होगी mgh, क्योंकि जो Work पोटेंशियल एनर्जी जैसे हमने निकाली थी माइनस mgh, तो माइनस mgh क्या होता है, यहाँ से यहाँ तक ले जाने में वो हमने Work डन निकाला था कि यहाँ से यहाँ तक ले जाने में Work डन क्या होगा। अब Work डन निकाला था, या हम बोले कि हमारा Work हम करेंगे नहीं बल्कि हमारा जो Work होगा वो यहाँ पर h height पर स्टोर हो जाएगा। तो वो स्टोर कितना होगा, mgh, जो इसका मैग्नीट्यूड था वही उसका स्टोर हो जाएगा। मतलब माइनस का मतलब वहां क्या था, वहां तो हमने Work डन निकाला था कि mg कितना Work करेगा, तो mg के अगेंस्ट Work हो रहा है तो इसीलिए वो माइनस आया था। लेकिन एक्चुअल में उसका मीनिंग क्या है कि वो Work डन होगा नहीं बल्कि वो Work डन यहाँ पर एनर्जी के फॉर्म में आपका यहाँ स्टोर हो जाएगा। तो कभी भी h, अब यहाँ पर डायरेक्टली बोला हुआ है कि m height का, m जो है आपका मास वो h height पर पहले से ही रखा हुआ है, तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी mgh। तो ये पोटेंशियल एनर्जी आई कहाँ से होगी, ये वही माइनस mgh होगी जो स्टोर होकर mgh में चेंज हो गई। तो कभी भी आपको बोला जाए कि आपकी पोटेंशियल एनर्जी h height पर क्या होगी, mgh। इस पर भी बहुत क्वेश्चन आए हैं। एक क्वेश्चन आया था कि पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम कहाँ पर होगी। अब अगर कोई हम नीचे से ऑब्जेक्ट फेंक रहे हैं और mgh है तो m और g तो कांस्टेंट है, तो कहाँ पर होगी पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम, जहाँ पर उसकी हाइट मैक्सिमम हो जाए, या हम बोले कि जहाँ पर वो गिरने वाला हो तो उस पर पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम, उस पर हाइट मैक्सिमम का एक ऑप्शन था, तो वो आपका ऑप्शन सही था। तो mgh directly h पर प्रोपोर्शनल होती है, जितनी ज़्यादा h उतनी ज़्यादा ही m आपकी पोटेंशियल एनर्जी होती है। So we cannot measure the actual value of potential energy. It is the always measure respect to the particular reference level. We cannot only measure the change of potential energy of particular body or not actual. For the example, potential energy is measurement of talking ground as h equals to 0 and PE assumed 0. तो इसका क्या मतलब है कि पोटेंशियल एनर्जी अब एक्चुअल शेप क्या है और एक्चुअल उसकी पोजीशन क्या है वो तो हम नहीं बता सकते, क्योंकि अगर हम पूरी बात करें तो अर्थ भी रोटेट कर रही है और हमने किस टाइम पर कहाँ पर पोजीशन निकाली है, ये पोजीशन एक्चुअल कैलकुलेट करना मुश्किल है। तो एक्चुअली तो हम नहीं बता सकते, लेकिन रिलेटिव हम हाँ जरूर बता सकते हैं कि ये यहाँ पर था पहले और यहाँ पर से x1 था और x2 पर चला गया, तो हमारा क्या उसमें चेंज आया पोटेंशियल एनर्जी, वो हम बताते हैं। तो इन्होंने बोला हुआ है कि अर्थ की सरफेस पर हम, क्योंकि h zero होता है, h जो होता है वो अर्थ की सरफेस से लेते हैं, तो यहाँ पर जो mgh होता है वो हम जीरो ले लेते हैं। हम मानते हैं कि यहाँ पर अगर कोई बॉडी आपकी अर्थ की सरफेस पर रखी हुई है तो आपको कोई Work नहीं करना पड़ा है, तो उसकी जो एनर्जी होगी वो Work डन करने की कैपेसिटी होगी वो आपकी जीरो होगी। तो ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस का बस है कि आपने मान लिया है, यहाँ पर एज्यूम कर लिया है। फिर नेक्स्ट है relation between potential energy और Work डन। जैसे हमने पहले निकाला था, यहाँ से यहाँ तक ऊपर ले जाने में कितना Work डन किया था, W equals to minus of mgh। और अगर हम mgh को पोटेंशियल एनर्जी बोले तो माइनस ऑफ डेल्टा U, या हम बोले कि ये तो बेटा U final हो गया, U initial क्या हो गया यहाँ पर जीरो, तो इसीलिए ऐसे करके लिखा है minus of mgh minus zero, इसे हम U final लिखते हैं, minus U final minus U initial, और इसे हम लिखते हैं डेल्टा U। तो work done equals to minus of change in potential energy. तो हम ये पहले भी ड्राइव कर चुके हैं, अब ये फिर से आ गया। तो Work डन आपका क्या होता है, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, और यही Work फिर वहां पर स्टोर हो जाता है, तो उसे हम इस तरह से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर ये कभी बहुत स्मॉल एलिमेंट के लिए आ गया तब हम d का भी यूज कर सकते हैं, जैसे d U equals to minus d of W, and d of W क्या होगा, F into D R. तो अगर हम आपको कभी ऐसे दिया हो तो हम इसे इंटीग्रेट करके भी निकाल सकते हैं, U equals to F dot d R। ये इसका मतलब क्या है, कभी आपको फोर्स दिया हो x I plus y j इस तरह से, एंड आपको डी आर वेक्टर दिया हो या एक्स वेक्टर दिया हो एक्स आई में, और फिर आपको बोला हो कि उसकी पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट कीजिए, तो वो पोटेंशियल एनर्जी कैसे कैलकुलेट होगी, पहले हम एफ और डी आर को डॉट प्रोडक्ट कर देंगे और फिर उसको ये जो लिमिट होगी वो आपको बताई होगी कि कहाँ से कहाँ तक ले जानी है, 1 से 2 मीटर तक ले जानी है, तो उसको डी आर कैप के रिस्पेक्ट में हम उसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे। तो यहाँ d x d x x x के टर्म में एक्स के इंटीग्रेट हो जाएगा पहले, एफ डॉट डी एक्स ये आपका आ गया एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर के लिए डी एक्स आएगा, और अगर 1 से 2 हो रहा है तो ये इंटीग्रेशन हो जाएगा। तो एक्स 3 वाई 3 और 1 से 2, तो ये जो वैल्यू आएगी वो आपकी पोटेंशियल एनर्जी की आएगी। तो हम सीधे कहें कि what is potential energy, work done is equals to minus of negative या निगेटिव ऑफ पोटेंशियल एनर्जी आपका आता है। तो ये हमने पहले भी डिस्क्राइब कर चुका है। हालांकि इस वाले फॉर्मूले पे क्वेश्चन नहीं आते, आपको सीधे MGH पे फॉर्मूले मिलेंगे। कभी वो बोलेगा कि MGH पे इतनी एनर्जी। फिर दूसरी चीज ये है कि एक और इम्पोर्टेंट फिनोमेना आया, अगर हमने यहाँ से फेंका तो यहाँ पर ये कोई भी जो ऑब्जेक्ट होता है वो यहाँ पर रुक जाता है। तो यहाँ पर रुकने का फिनोमेना क्या होता है बेटा, अब यहाँ पर रुक गया सपोज, तो यहाँ पर कितनी हो गई MGH। अब यहाँ पर रुक गया वो तो उसकी वेलोसिटी जीरो हो गई। अब वेलोसिटी जीरो हो गई, इसका मतलब यहाँ पर kinetic energy half m v square equals to zero. तो जहां पर भी MGH maximum होता है वहां पर आपका MV square जो होता है वो नेगेटिव, वो जीरो आपका होता है। तो ये भी NDA क्वेश्चन है कि जहां पर मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है वहां काइनेटिक एनर्जी आपकी जीरो होती है। तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी आ गई।
अब यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी भी जीरो थी, यहाँ पर भी काइनेटिक एनर्जी जीरो थी, फिर ये नीचे आएगा, फिर काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी और mgh फिर इसके जो होगी एनर्जी खर्च हो जाएगी। तो ये भी एक NDA में पूछा गया क्वेश्चन था कि कहाँ पर काइनेटिक एनर्जी जीरो होती है, जहाँ पर आपकी नॉर्मल जब हम फ्री उसमें फेंकेंगे ऊपर और तब काइनेटिक एनर्जी जहाँ जीरो होगी वहां पर आपकी मैक्सिमम जो होगी पोटेंशियल एनर्जी होगी। या ये जो Work डन आता है ये आपके चेंज इन काइनेटिक एनर्जी भी आता है, इसे हम बोलते हैं change in kinetic energy, where kinetic energy is final minus kinetic energy is initial. तो इसे काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में लिखना चाहें तो ये भी लिख सकते हैं, या पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में लिखना चाहें तो निगेटिव होता है पोटेंशियल एनर्जी, क्यों? क्योंकि वो स्टोर हो जाती है, और काइनेटिक एनर्जी क्योंकि हाफ mv square तुरंत वो मोशन की स्टडी होती है, तो work done equals to kinetic energy of final minus kinetic energy of initial, या हम बोले कि चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। तो ये work done in kinetic energy की फॉर्म में होता है। तो मेन जो चीज़ इसमें है बस आपको mgh याद रखते हैं और उसी के रिस्पेक्ट में सारी चीज़ें आपको कैलकुलेट करवाई जाएगी। तो ये d into D R ये इतना ज़्यादा वैसे आता नहीं है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी मैं आपको बता दूं, ग्रेविटेशन वाले में चैप्टर में हमने डिस्कस किया हुआ है, minus of G m1 m2 upon r आती है। माइनस क्यों आता है? क्योंकि यहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, तो F into D R वो जो होता है तो वहीं से फोर्स निगेटिव आता है, तो हम हर जगह उससे माइनस लेते हैं। तो ये आपकी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी होगी। यहाँ आपको ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ग्रेविटेशन वाले में हमने इसे बहुत डिटेल में देखा है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। फिर कुछ mgh, अब r height पर ऊपर जाने पर mgh कैसे चेंज होती है। अब mgh वैसे ही चेंज होगी जैसे आपकी उसकी ग्रेविटी अफेक्ट करेगी, तो g जिस तरह से चेंज होगा उसी तरह से आपका वो भी चेंज होगा। तो mg, अगर आप r का वहाँ रिलेशन लिखें, जितने भी r radius को अफेक्ट करने वाले रिलेशन है तो उस रिलेशन के हिसाब से आपकी mgh भी चेंज होगी। लेकिन ये यूज तभी करें जब आपकी जो पोटेंशियल एनर्जी है, ये जो h है वो आपका r के रिस्पेक्ट में कुछ हो, मतलब h equals to r by 2, r by 3, r by 4। लेकिन अगर h बहुत ही बहुत छोटा हो तो हम इसे निग्लेजिबल कर देते हैं और तब mgh ही आ जाती है। तो अगर वो ऊपर ले जाए या नीचे ले जाए या कहीं भी ले जाए तो जैसे ही रेडियस जो g में वेरिएशन होगा वो सेम वेरिएशन यहाँ पर आएगा, तो उस तरह से हम इसे सॉल्व करें। फिर नेक्स्ट है इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, या हम बोले कि स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी। अब स्प्रिंग में जो फोर्स होता है F equals to के एक्स होता है। और इसको जो Work डन हम बोलते हैं, इसका जो Work डन अगर हम कराते हैं एक्स, तो इसमें जो पोटेंशियल एनर्जी फाइनली आती है कैलकुलेट करने पर वो आपकी आती है हाफ के एक्स स्क्वायर। तो हाफ के एक्स स्क्वायर आती है, हाफ के एक्स स्क्वायर। यहाँ तो जो टोटल Work डन आया वो आपका के एक्स स्क्वायर आया, इसका मतलब हाफ तो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज हो गया, तो हाफ कहाँ गया बेटा, हाफ उसकी पोजीशन में चेंज हो गया और हाफ उसने एनर्जी अपनी लॉस कर दी। तो ये डेरिवेशन का बेसिकली फिनोमेना है कि हाफ आपका एनर्जी में स्टोर होता है और हाफ आपको उसकी एनर्जी काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में उसकी एनर्जी लॉस हो जाती है, या ये बोले तो आपको जब भी आपको बोला जाए कि स्प्रिंग में स्टोर्ड एनर्जी, तो आप हाफ के एक्स स्क्वायर यूज करेंगे, या इसे डब्ल्यू से भी बोलते हैं, जैसे माइनस ऑफ डब्ल्यू हो जाएगा, या यू आपको बोला जाए तो ये हाफ के एक्स स्क्वायर। फिर इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल एनर्जी होती है 1/4 pi epsilon naught Q1 Q2 upon R, ये भी आपने वहां पर देखी हुई है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाले चैप्टर में हमने ये वाली भी चीजें पढ़ी थी। फिर नेक्स्ट है पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग, ये वाली चीज भी कई बार आई हुई है, बहुत बार NDA में ये पूछी जाती है कि पोटेंशियल स्प्रिंग के रिलेटेड चीजें। अगर एक स्प्रिंग है और ये अपनी नॉर्मल स्टेट में है, मतलब ये आपका ये स्ट्रेच नहीं है, तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी mgh 0। अब h यहाँ पर आप ये पूरी लेंथ मत आप लिख देना, h क्या है आपका, h वो है जहां पर मैंने एनर्जी इसे दी, जहां से मैंने काम करना स्टार्ट किया। अब यहाँ पर अभी तो ये रेस्ट में है, अभी मैंने कोई काम नहीं कर रहा हूँ, अगर कोई काम ना भी करूँ तो भी ये रेस्ट में यहीं पर रहेगा। इसका मतलब h हम जो नापेंगे वो इसके बाद से नापेंगे, जब हम इसके बाद से स्ट्रेच करने के लिए इसको जो एनर्जी की जरूरत होगी वो आपकी h होगी, या हम बोले x height तक हमने इसे स्ट्रेच करने की जरूरत होगी। तो अब यहाँ पर क्या होगी, उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी होगी बाहर, ये होगी हाफ के एक्स स्क्वायर। और इसका जो फोर्स होता है वो हम कितने फोर्स से बोलते हैं, माइनस ऑफ के एक्स या एक्स। माइनस का मतलब कुछ नहीं, जो इसकी टेंशन होगी वो अपोजिट, इसके अपोजिट फोर्स लगाएगा, तो हम उस वाले फोर्स को माइनस ऑफ के एक्स से दिखाते हैं। तो ये इस तरह से होता है। तो elastic potential energy is equal to the Work done to the stretch of spring depends upon the spring on K as well and the Hooke's law. The force required to stretch spring will be directly proportional to the amount of stretch. तो वैसे ही जैसे मैं बता रहा था कि फोर्स क्या होता है आपका, हमेशा के एक्स दिया जाता है। क्यों दिया जाता है? क्योंकि जिस डायरेक्शन में आपको डिस्प्लेसमेंट हम करेंगे फोर्स ऑलवेज उसके अपोजिट ही लगेगा। अगर आप स्प्रिंग पे फोर्स लगे तो स्प्रिंग उससे अपोजिट खींचता है, तो इसीलिए F equal to K x। और पोटेंशियल एनर्जी, क्योंकि F negative आ गया तो यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी हम पॉजिटिव बोल सकते हैं, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, Minus of change in potential energy equals to work done. तो Work डन आपका होता है हाफ के एक्स स्क्वायर। तो आप बस दो फॉर्मूले याद रखें, के एक्स और हाफ के एक्स स्क्वायर, वो इन्हीं में बस घुमा के पूछता रहेगा। कभी पूछेगा कि दोगुना आपको स्प्रिंग खींच दिया, दोगुनी कर दी तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी। कभी पूछेगा कि फोर्स आपको कितना हो जाएगा जब मैंने उसका स्ट्रेच जो खिंचाव है वो आपको दोगुना कर दिया। या कभी पूछे आपको टेंशन, तो टेंशन जब भी पूछे तो टेंशन का मतलब भी फोर्स ही होता है, जो वो फोर्स अप्लाई कर रहा है वो फोर्स ही टेंशन के फॉर्म में आपको मिलता है स्प्रिंग्स में। तो ये आपकी स्प्रिंग की बात हुई। कई सारे तरह के क्वेश्चन स्प्रिंग में पूछे गए हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप उन्हें याद करें। अब कुछ और चीज़ें हैं जिसे हम डिस्कस करते हैं। मैं ज़्यादा कुछ इसमें चीज़ें नहीं डिस्कस करूंगा क्योंकि बेसिकली जो क्वेश्चन पूछे गए वो सिर्फ MGH में और इस तरह चीज़ें ही पूछी गई हैं। ये आपका एक छोटा सा ग्राफ दिया है, जैसे मैंने बताया कि अगर वही ऑब्जेक्ट है वो मैंने नीचे से फेंका और ये वाई हाइट पर है तो आपकी इसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, mgy। अगर ये h height पर है तो इसकी ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, mgh। और ये पोटेंशियल एनर्जी किसकी आती है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हम इसे बोलते हैं। जैसे हमने वो फॉर्मूला लिखा था mgh upon 1 plus h upon r, तो h क्योंकि बहुत ज़्यादा निग्लिजिबल है, क्योंकि ये 6400 किलोमीटर होती है, मतलब 6400 किलोमीटर होती है, तो हम कितना फेंक लेंगे, 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर, तो 6400 किलोमीटर के रिस्पेक्ट में 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर की ज़्यादा इतना कुछ नहीं है। 2 किलोमीटर भी आप समझिए कि बहुत ज़्यादा हो गया, हम 2 किलोमीटर नहीं फेंक सकते। अगर हम फेंकने की बात आई तो हम तो मीटर्स में ही फेंकेंगे और वो भी बहुत कम मीटर। तो ये इसलिए आपको इस तरह से ली जाती है। फिर ग्राफ है, ग्राफ अब आपको इक्वेशन से आप सिंपल बना ही सकते हैं। अगर एफ और के एक्स में आपको पूछे कोई ग्राफ, इधर एफ ले लिया और इधर एक्स ले लिया, तो ये y equals to minus of x हो गया, तो y equals to x ये होता है, y equals to minus of x ये होता है। तो f equals to minus of x, y equals to minus of x आपका ये ग्राफ आ जाएगा। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, आप सिंपल डिस्टेंस और फोर्स देख के वो आपको निकाल सकते हैं। फिर अगर मैं क्या करूं कि अगर मुझे पोटेंशियल एनर्जी निकालना है, या मैं बोलूं कि F equals to k x में डायरेक्शन छोड़ दूं, तब उस केस में मैं क्या करूंगा, F equals to k x y equals to m x बनेगा, तो ग्राफ ये बनेगा। इस ग्राफ में मैंने डायरेक्शन छोड़ी हुई है, आप ये ध्यान रखें। तो अगर मैंने ये ग्राफ हटा दिया तो ये, अब इसका जो एरिया अंडर the curve होगा वो क्या देगा, area under the curve F into x देगा। और इसी को हम एफ इंटू एक्स को हम क्या बोलते हैं, Work done के एक्स हो जाएगा एक्स स्क्वायर, Work डन बोलते हैं या हम इसी को पोटेंशियल एनर्जी बोलते हैं। तो जब भी एरिया अंडर the curve पूछा जाए आपको, आप उन दोनों क्वांटिटीज को मल्टीप्लाई कर लें और उसकी डायमेंशंस के अकॉर्डिंग आप अंदाजा लगा लें कि वो क्या दे रहा होगा। तो ये जो एरिया अंडर the curve होगा ये आपकी इसकी potential energy half k x square ही होगी। अगर आपको पूछा जाए कि इसकी स्लोप क्या देगी तो एफ अपॉन एक्स, ये कुछ इस तरह की जो भी क्वांटिटी होगी वो उसे देगी। तो एफ अपॉन एक्स हमने फिलहाल कोई क्वांटिटी पढ़ी नहीं है तो इसीलिए हम इसकी स्लोप की बात नहीं करेंगे। तो ये कुछ चीज़ें थी पोटेंशियल एनर्जी में। आपको स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी याद रखनी है, पहले फोर्स याद रखना है minus of k x, potential energy याद रखनी है हाफ के एक्स स्क्वायर, और काइनेटिक एनर्जी याद रखनी है हाफ एम we square, और काइनेटिक एनर्जी को मोमेंटम में चेंज याद रखना है। ये चार चीज़ें आपको याद रखनी है, बाकी इसमें ज़्यादा कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये जैसे ये सारी चीज़ें जैसे हमने डिस्कस करी थी ये प्रीवियसली ही सेम उसी की तरह हो जाएंगी। अब लास्ट इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें पावर है। पावर अभी तक हमने Work पढ़ा कि भाई कितना फोर्स लगाया और कितना डिस्प्लेसमेंट किया, हम उसको मल्टीपल को हम बोलते हैं Work, हमने कितना काम किया। फिर हमने पढ़ी एनर्जी, किसी भी ऑब्जेक्ट की एनर्जी की काम करने की क्षमता जो होती है वो कैपेसिटी जो होती है वो एनर्जी होती है। हमने पढ़ी हाफ एम बी स्क्वायर, फिर हमने पढ़ा mgh। अब हम नेक्स्ट ले रहे हैं power. So what is power? The rate of doing work और the rate of which energy is transfer to use the transformation of work. तो अगर मैं थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करूं तो सपोज that मैंने एक माना कि एक 20 जूल काम करता है एक आदमी, ये फिर एक दूसरा है जो 30 जूल काम करता है, एक तीसरा है वो 60 जूल काम करता है एक मिनट में। अब एक मिनट में ये काम हो गए। अब कोई आदमी ए है वो इतना काम कर सकता है, बी है ये कर सकता है, सी है ये कर सकता है। तो ये ए द्वारा किया गया काम हो गया 20 जूल, 30 जूल, 60 जूल। अब अगर मैं कैपेसिटी की बात करूं तो एक सेम टाइम है तो कैपेसिटी किसकी ज्यादा है, कैपेसिटी ऑफ सी, या मैं बोलूं कि energy of C is greater than B is greater than A. मैंने किस बेसिस पे बात करी, मैंने टोटल Work डन निकाला और Work डन करने की कैपेसिटी मैंने निकाली, ये इसकी ज्यादा है। अब ये एनर्जी तो मैंने निकाल ली कि इसकी कैपेसिटी ज्यादा है, लेकिन किस किस फिनोमिना से ज्यादा है, किस रेट से ज्यादा है, वो मैं डिसाइड करूंगा पावर में। इसकी कितनी पावर हो जाएगी 20 जूल अपॉन 1 मिनट, इसकी कितनी हो जाएगी 30 जूल अपॉन 30 जूल मिनट, इसकी हो जाएगी 60 जूल अपॉन 1 मिनट। या मैं बोलूं इसकी अगर मैं 60 से 1/3 जूल पर सेकेंड ये काम करता है, ये आपका हाफ जूल पर सेकेंड काम करता है, ये 1 जूल पर सेकेंड काम कर देता है। इसका मतलब 1 जूल 1 सेकेंड में काम कर रहा है, ये आधा जूल 1 सेकेंड में काम कर रहा है, ये जो आपका होता है 1/3 जूल पर सेकेंड काम करता है। तो ये जो चीजें होती हैं rate of change of energy वो मैं बोलूँ rate of change of work done, ये Work डन है और इसको मैंने रेट ऑफ चेंज ऑफ निकाल लिया, तो ये आपकी आ गई उसकी पावर। तो पावर बेसिकली होती क्या है, सिर्फ rate of change of work done या आपकी एनर्जी ट्रांसफर। एनर्जी मेरी कितनी आई, सी में सबसे ज्यादा हुई क्योंकि 1 जूल 1 सेकंड में काम कर रहा है, बी में कम, ए में कम, तो ये तीनों का डिफरेंशिएशन है। तो मेन आपको मैथमेटिकल चीजें से मतलब है, जब भी आपको पावर पूछा जाए, power is nothing but work done upon time. यहाँ पर Work डन हम क्या बोल रहे थे, F dot S vector upon time, F dot V vector. बस अब पहले हम डिस्प्लेसमेंट को कैलकुलेट कर लेते, अब हम वेलोसिटी को, तो जहां जहां भी वेलोसिटी सेम, जैसे पॉजिटिव, जैसे जीरो Work डन था, जहां पर भी डिस्प्लेसमेंट जीरो हो रहा था वहां हम जीरो कर दे रहे थे उसकी Work डन को, तो उसी तरह से यहाँ पर भी आपका उसका जो पावर होगी उन सर्कुलर पाथ्स के लिए, सारे सर्कुलर पाथ्स के लिए आपकी जीरो हो जाएगी। और जैसे भी मैंने एस में जो फैक्टर आपको डिफाइन किए थे वो सारे फैक्टर we के लिए भी अब उसी तरह से डिफाइन हो जाएंगे। तो या तो आप Work निकाल लें एफ इंटू एस से, फिर उसे टी से मल्टीप्लाई कर दें, या एफ और we directly ही ले लें। तो इससे मैं क्या लिख दूंगा, F B into cos theta, theta is the angle between V and F। तो पावर आपकी क्या होती है, एफ इंटू we. अब ये कुछ उसके अलग अलग यूनिट्स हैं। एक तो पहले वॉट से आपका जूल पर सेकेंड है, जैसे आपको यहाँ दिख ही रहा है कि अगर मैं इसकी वॉट ले लेता हूँ तो इसकी जूल पर सेकेंड आ जाएगी। फिर अगर मैं जूल को 1 न्यूटन इंटू 1 सेकेंड में ले लेता हूँ तो 1 न्यूटन सेकेंड अपॉन ये आपकी सेकेंड में आ जाएगी। फिर अगर आपको डाइन में निकालना हो तो 10⁷ ERG upon second, उस तरह से आप वो भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो 1 किलो वाट इक्वल्स टू होता है 1000 इंटू जूल पर सेकेंड, या 1 मेगावाट ये होता है, या 1 हॉर्स पावर आपको इंपॉर्टेंट है 746 what directly ही पूछा जाए, या 1 किलो वाट आर एक होती है पर वो इलेक्ट्रोस्टैट्स की यूनिट है, वो भी चलती है। तो 1 किलो वाट आवर्स में आपको इलेक्ट्रिसिटी मेजर की जाती है, वो जैसे भी यूज पड़ेगा मैं उसको डिस्कस करूंगा। तो आपको बस यही याद रखनी, पावर F into we होती है। इसी तरह से सारी क्वेश्चन पूछे गए कि वेलोसिटी दोगुनी कर दी, 3 गुनी कर दी, या तो आपकी जो पावर होगी वो क्या चेंज आएगा उसमें। तो जैसे किलोवाट आवर्स हो गई, जो पावर होगी वो आपकी इलेक्ट्रिकल पावर जो होती है वो किलोवाट आवर्स में नापी जाती है। तो 1 किलोवाट आवर्स के लिए मैं किलो को चेंज कर दूंगा, ये इससे लिख दूंगा 1 kilo equal to 10⁻³ watt, ऐसे लिख दूंगा। आवर्स को मैं सेकेंड में कर दूंगा 3600 सेकेंड, तो ये आपकी आ गई 1 kilowatt hours equals to 3.6 into 10⁶ joule. अब अगर जूल को आप आगे चेंज करना चाहें तो ये आपको आगे भी चेंज कर सकते हैं। तो आप यहीं तक मेन पोर्शन था Work Power एनर्जी का। इसके बाद भी हम कुछ एप्लीकेशन डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको ये याद रखना था P equals to W upon T, power में चेंज क्या होगा, सिर्फ V में आपको चेंज कर करके वो क्वेश्चन पूछेगा। 746 वाट, इस पर भी क्वेश्चन बन सकता है। फिर आपको बोला है कि What is the unit of energy, namely joule means to the common man. Common man के लिए एनर्जी का मतलब क्या होता है या कहाँ कहाँ हमें पाला पड़ता है एनर्जी से, वो देख ले। तो हमारी लाइफ में चारों तरफ जो भी काम चल रहा है, आप देख रहे हैं काम चल रहा है, तो वो काम कैसे चल रहा है, वो एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी है, एनर्जी उसमें खर्च हो रही है तब वो काम चल रहा है। तो हर जगह कोई भी काम आप देख लें वो एनर्जी से ही हो रहा है। जैसे आपको जो आपका moving muscles, beating of the heart या हाई लेवल जो आपका हार्ट है वो आपके ब्लड को पंप कर रहा है, तो 60 सेकेंड में 72 जूल्स वो Work करता है, तो जो उसकी एनर्जी होगी वो 1.2 और जो उसकी पावर हो जाएगी वो आपकी 1.2 जूल पर सेकेंड हो जाएगी। तो हर तरफ जहाँ भी आपका Work चल रहा है वहाँ आपकी जो एनर्जी है वो सीन में आ रही है। तो ये इस तरह की एप्लीकेशंस ऑफ चीज़ें हैं। फिर law of conservation of energy है। Law of conservation of energy में क्या बोलता है कि ना तो एनर्जी क्रिएट हो सकती है ना डिस्ट्रॉय हो सकती है। तो किसी भी पॉइंट पर kinetic energy plus potential energy जो है वो आपकी कांस्टेंट रहती है। या हम लोग सकते हैं कि kinetic energy plus potential energy equals to kinetic energy plus potential energy. अगर एक एग्जांपल मैं इसका लूँ तो यहाँ से अगर मैंने यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट m फेंका, तो अगर मैंने यहाँ पर v speed से फेंका तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ half m v square plus m g h, यहाँ पर जीरो है तो mgh यहाँ पर जीरो हो जाएगी, equals to law of conservation energy से यहाँ पर मैं इसकी mgh इसकी potential energy plus half m v, यहाँ पर आके इसका we square zero हो गया, तो half m v square equals to m g h। इसका मतलब ये जो मैंने यहाँ पर इसे काइनेटिक एनर्जी दी, यही काइनेटिक एनर्जी इसको यहाँ पर mgh के रूप में स्टोर हो गई, या mgh के रूप में आपकी जो है वो स्टोर कर लेगा h height पर जाने पर। तो जितनी ज़्यादा मैं v दूंगा उतनी ही ज़्यादा ये हाइट पर जाएगा। तो law of conservation of energy यही है कि जितनी भी एनर्जी हम काइनेटिक प्लस एनर्जी, मतलब उसकी मोशन और उसकी पोजीशन के कारण जो भी एनर्जी होगी वो हर पॉइंट पर आपकी कंजर्व रहेगी, वो हर पॉइंट पर आपकी सेम रहेगी। तो कई बार ये पूछ लिया जाता है, लेकिन जब भी पूछा जाए ऑप्शंस में बेसिकली दिया जाता है कि law of conservation of energy है, तो जैसे डायरेक्टली तो ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया, लेकिन एक बार पूछा गया था इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में कि अगर मैंने एक मेटल को मैंने पॉजिटिवली चार्ज कर दिया और फिर न्यूट्रल मेटल लाया मैं इसके पास, तो क्या होगा। तो अगर आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ा हो थोड़ा बहुत तो इस पर भी हल्का सा पॉजिटिव आयन आ जाएगा। तो इसने पूछा था कि ये किसका है, law of conservation of energy है, law of conservation of charge है, या law of conservation of mass है। तो बेटा यहाँ पर आपको सेम देखने से ही पता चल जाएगा कि ये law of conservation of charge है। तो यहाँ पर एनर्जी का कोई रोल नहीं है कि आपको काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, यहाँ पर सारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी फॉर्म में चलती है और वो भी सेम नहीं होती, वो भी कंजर्व नहीं होती। तो जब वो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वहाँ पर तब मैं आपको बताऊंगा, लेकिन फिलहाल यहाँ पर इस तरह का रोल नहीं है। तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी मेनली आपको जो है वो मैकेनिकल एनर्जी के फॉर्म में ही देखी जाएंगी। जब भी आपको ऊपर फेंका जाए कोई चीज़ या नीचे फेंकी जाए, वहाँ पर आपको कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगानी होगी। तो ऐसा कुछ ज़्यादा खास इसमें है नहीं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी में, बस आपको काइनेटिक एंड पोटेंशियल एनर्जी किसी भी पॉइंट पर आपको इक्वल होती है और एनर्जी आपकी हर पॉइंट पर ये इसका एडिशन ही होती है। तो ये बेसिक चीज़ें थी। फिर नेक्स्ट चीज़ है कोलिजन। कभी कोलिजन पर 2007 में क्वेश्चन आया है और 2007 के बाद हार्डली ही क्वेश्चन आया, क्योंकि मेरी नज़र में शायद 2007 के बाद NDA में कभी क्वेश्चन नहीं आया। क्वेश्चन क्या था वो भी मैं डिस्कस कर लूंगा। कोलिजन बस होता क्या है वो मैं आपको ब्रीफ बता रहा हूँ। Collision is said to occur when two objects either if they are physically collide against each other path one of affect of another path. अगर एक ऑब्जेक्ट है और दूसरा ऑब्जेक्ट कोई आता है यहाँ पर, तो इनकी जो टक्कर होती है तो उस चीज़ को हम बोलते हैं कोलिजन। और इन इसकी टक्कर अगर ये सपोज रेस्ट में था और ये इसकी वेलोसिटी इधर थी, तो टक्कर के बाद फिर ये इनकी जो वेलोसिटी हो जाती है, अगर सपोज इसकी वेलोसिटी इधर हो जाए और ये वाला जो है वो सीधा चलने लगे तो इसकी वेलोसिटी भी अफेक्ट होती है। तो ये आपको कोलिजन होता है। कोलिजन का मतलब सिर्फ टक्कर होती है, आप ये जान के चलिए, ये दोनों का कोलिजन। फिर एक होता है इलास्टिक कोलिजन। इलास्टिक कोलिजन क्या होता है, हम मानते हैं ideally no loss of kinetic energy, मतलब जितनी भी काइनेटिक एनर्जी यहाँ थी वहाँ इतनी ही काइनेटिक एनर्जी होगी। तो आइडियल कंडीशन में आप इलास्टिक ही मान के चलिए, मतलब एक ये वाला था एक ये वाला था, तो यहाँ पर इसकी काइनेटिक टोटल सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, हाफ एम we square इसकी प्लस इसकी हाफ एम, इसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई। क्यों? क्योंकि इसकी वेलोसिटी जीरो थी। फिर ये दोनों चलने लगे, फिर जब ये दोनों चलने लगे हाफ एम we dash का स्क्वायर we one dash का square half m v dash का वी डैश का we to dash का स्क्वायर, मतलब पहले वाले की कितनी ऑब्जेक्ट की स्पीड थी, दूसरे वाले की कितनी थी, ये चीज उसमें रहती है। तो इलास्टिक कोलिजन में बेसिकली आपका काइनेटिक एनर्जी कंजर्व रहती है। आपको पूछा यही गया था उसमें कि कोलिजन में क्या चीज कंजर्व रहती है। कोलिजन में बेटा अब इस कोलिजन में कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, और न्यूटन सेकेंड लॉ के अकॉर्डिंग क्या बोला था न्यूटन ने सेकेंड लॉ कि force is equal to change in momentum. अब एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो equal to zero and momentum is equal to constant, या मैं बोलूं कि momentum is equal to conserve, मतलब मोमेंटम आपका टक्कर में हमेशा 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 ही कंजर्व रहेगा। और यही एक क्वेश्चन है 2007 में पूछा गया NDA में कि कोलिजन में क्या होता है, तो मोमेंटम कंजर्व रहता है। तो मोमेंटम हर तरह की कोलिजन में कंजर्व रहेगा, यहाँ काइनेटिक एनर्जी भी कंजर्व रहेगी, या हम बोलेंगे टोटल एनर्जी भी यहाँ पर कंजर्व रहेगी।
मोमेंटम कंजर्व का मतलब क्या है, फिर अब मैं मोमेंटम कंजर्वेशन की इक्वेशन लिखूँ इसके लिए, m into we इसका momentum plus m into v, अब इसका तो जीरो था इनिशियली, फिर ये किससे चलने लगे m v1 dash plus m v2 dash, ये momentum is equals to initial, ये मोमेंटम इक्वल्स टू फाइनल। तो या तो मैं बोलूँ momentum equals to initial equals to momentum equals to final, ये आपका मोमेंटम कंजर्वेशन का लॉ है। तो ये दोनों एम और वी दो कांस्टेंट है और दो इक्वेशन मेरे पास आ गई। तो इस तरह से ये कोलिजन वाली प्रॉब्लम सिंप्लीफाई की जाती है, सॉल्व की जाती है। लेकिन मैं फिर बता रहा हूँ, NDA में जो क्वेश्चन आया था सिर्फ यही आया था कि कोलिजन में आपका क्या चीज कंजर्व रहती है। तो इलास्टिक कोलिजन में आपकी एनर्जी कंजर्व रहती है, मोमेंटम तो कंजर्व रहता ही रहता है। तो इनइलास्टिक अगर कोलिजन होगा तो वहां पर भी आपका मोमेंटम तो कंजर्व रहेगा ही। तो चलिए इसे मैं इरेज कर ही देता हूँ। नेक्स्ट हम देखते हैं इनइलास्टिक कोलिजन। इनइलास्टिक कोलिजन बस वही है कि अगर हम प्रैक्टिकल केस ले लें तो प्रैक्टिकल केस में तो लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी होगी ही होगी। तो लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी में अब हमें पता नहीं कितनी काइनेटिक एनर्जी है, एक यहाँ v speed से मूव कर रहा है, दूसरा रेस्ट में रखा है, u equals to 0, v t equals to 0, फिर ये इनकी टक्कर हुई ये, और फिर ये v1 से v1 dash से मोशन करने लगा, ये v2 dash से मूव करने लगा। तो इस चीज में हम काइनेटिक एनर्जी की वो वाली इक्वेशन नहीं लिख सकते कि half m v1 square equals plus 0 plus half m v2 square। क्यों? क्योंकि यहाँ एनर्जी कंजर्व नहीं है। इस जो टक्कर में जब भी टक्कर होगी तो इसमें कुछ ना कुछ एनर्जी लॉस होगी, हीट के फॉर्म में वो जो एनर्जी लॉस होती है, तो हम वो वाली एनर्जी अगर हम इनको निगेटिव कर दें, इन दोनों को घटा दें, इस वाली एनर्जी में से K initial equals to K final, अब क्योंकि के फाइनल कम रह जाएगी क्योंकि टक्कर में भी कुछ एनर्जी लॉस होगी, तो वो जो एनर्जी लॉस होगा वो K initial equals to K final, हम उसे एनर्जी लॉस बोल सकते हैं। तो लेकिन यहाँ पर एनर्जी कंजर्व नहीं रहती है इनइलास्टिक कोलिजन में, क्यों? क्योंकि ये प्रैक्टिकल केस है और तो इस तरह की इसमें एनर्जी जो होती है वो हीट के फॉर्म में भी रिड्यूस होती है। अब एनर्जी कंजर्व रहती है लेकिन मोशन मोमेंटम आपका हर केस में कंजर्व रहेगा, क्यों? क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स तो अभी भी जीरो है, लेकिन टोटल एनर्जी आपकी कंजर्व रहेगी। आप थोड़ा सा ये ध्यान देंगे टोटल एनर्जी क्यों कंजर्व रहेगी, क्योंकि के इनिशियल जितनी थी पहले सारी काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में थी, अब दोबारा काइनेटिक एनर्जी में तो कुछ के फाइनल लेकिन कुछ हीट में भी चेंज हो गया। अगर हम टोटल एनर्जी निकालें तो कुछ हीट भी आ गई, तो K initial equals to K final plus heat, हम ऐसे करके इसे रिलेट कर सकते हैं। तो हीट की में जो एनर्जी जाएगी वो आपको निकाल सकते हैं K initial minus K final, या हीट के अलावा किसी और चीज में एनर्जी है, फ्रिक्शन फोर्स में एनर्जी लॉस हो रही है हीट के फॉर्म में, तो वो भी हम ऐड कर सकते हैं। तो इन इलास्टिक और इनइलास्टिक दो तरह की कोलिजन होती है, आप याद रखिए। इलास्टिक में momentum, energy, total energy conserve, inelastic में आपका काइनेटिक एनर्जी कंजर्व नहीं है, मोमेंटम तो कंजर्व रहेगा ही और टोटल एनर्जी भी कंजर्व रहती है क्योंकि वो आपकी दोनों केसेस में ही कंजर्व रहेगी। फिर law of conservation of momentum, जैसे मैं बता रहा था कि इनिशियल मोमेंटम और फाइनल मोमेंटम आपका इक्वल होता है, ये ऑलवेज कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम हमेशा होता है टक्कर में। तो ये NDA 2007 का क्वेश्चन था। ये मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ आपको इलास्टिक कोलिजन का। नॉर्मली इलास्टिक कोलिजन ही देते हैं क्योंकि एनर्जी लॉस फाइंड करना इस लेवल पे पॉसिबल नहीं है। तो आप इलास्टिक कोलिजन से दो इक्वेशन बन जाती है। पहली इक्वेशन तो आप directly law of conservation of momentum से बना देंगे, जैसे ये m1 का u1 speed से चला, m2 का u2 speed से चला, तो इसका कंजर्वेशन क्या, law of conservation of momentum क्या होगा, पहले का मोमेंटम हमने निकाल लिया m1 u1 plus m2 u2, दोनों का मोमेंटम ऐड कर दिया। फिर टक्कर के बाद m1 v1 plus m2 v2, ये law of conservation of momentum हो गया। फिर दूसरी इक्वेशन हम लिख लेंगे law of conservation of energy से। अब क्योंकि इलास्टिक कोलिजन है तो ये half m1 u1 square half m2 u2 square equals to half m1 v1 square plus half m2 v2 square. अब दो इक्वेशन है, दो आपकी इक्वेशन आ गई और दो वेरिएबल है, आप दोनों को सॉल्व करके ये आपकी इक्वेशन आ जाएगी कुछ इस तरह से। तो आपको ये फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है। जब भी अगर क्वेश्चन हार्डली ही आएगा क्वेश्चन, क्योंकि मैं बोल रहा हूँ NDA 2006-7 में आया था वो भी कि क्या कंजर्व रहता है, मोमेंटम कंजर्व रहता है, तो आप डायरेक्टली ही यहाँ से ये 1D motion है। अगर आपको कहीं भी दिया हो कि ये वाला चीज रेस्ट में है तो आप ये वाली चीज रेस्ट में पुट कर दें, या ये बोला हो कि टक्कर के बाद V2 आपका रेस्ट में आ गया, तो वो चीजें उसका अकॉर्डिंग पुट हो जाएंगी यहाँ पर कि V1 rest में आ गया तो V1 0, या V2 rest में आ गया तो V2 0, या ये रेस्ट में है और इलास्टिक है। जब तक आपको ना बोला जाए तब तक आप इलास्टिक ही एज्यूम करके चलें, आप एनर्जी कंजर्वेशन वहां पर अप्लाई कर दें। तो एनर्जी मैंने कंजर्व कर दी और इन दोनों को कैलकुलेट करके सॉल्व कर लिया। तो मेनली चीज यही है कि आपकी इलास्टिक कोलिजन में एनर्जी, टोटल एनर्जी और मोमेंटम कंजर्व रहता है। तो फिलहाल स्टूडेंट्स इस लेक्चर को हम यही फिनिश करते हैं। होप आपको इस लेक्चर पसंद आया हो। Work, पावर, एनर्जी, इन तीन पर आप मान के चलिए क्वेश्चन आएगा। Work में आप F dot S simple याद रखिए, और एनर्जी में आप mv square और मोमेंटम वाला केस याद रखिए, फिर MGH आप याद रखिए, और एनर्जी में F into we या W upon T याद रखिए। ये आपको मेन मेन चीजें, यहीं से आपका क्वेश्चन आएगा। तो फिलहाल हम विदा लेते हैं इन्हीं शब्दों के साथ। Thank you, thanks for watching.